Shut up and sit down.
श्री गुरु नानक देव जी पर निबंध। जीवन वृत्त। भारत भूमि ऋषि मुनियों तथा अवतारों की भूमि मानी जाती है। गुरु नानक देव जी भी ऋषि मुनियों की परंपरा में आते हैं। उनका जन्म 15 अप्रैल 1469 को तलवंडी नामक गांव में हुआ था। आजकल यह स्थान पाकिस्तान में है। इनके पिता का नाम मेहता कालू राम जी और माता का नाम तृप्ता देवी जी था। पिता गांव के पटवारी थे। इनकी बहन का नाम नानकी था। ईश्वर पर श्रद्धा। गुरु नानक देव जी की बचपन से ईश्वर में श्रद्धा थी। उनका मन भक्ति में ही लगता था। पिता ने उन्हें शिक्षकों के पास भेजा, पर कोई भी शिक्षक उन्हें न पढ़ा सका, क्योंकि सांसारिक पढ़ाई में गुरु नानक देव जी को रुचि ही नहीं थी। भैंस चराने जाना। पिता ने गुरु नानक देव जी को भैंस चराने के लिए भेजा। वहां पर भी वे ईश्वर के भजन में डूब जाते। प्रभु भक्ति में मगन रहने के कारण कई बार उन्हें अपने पिता की ताड़ना भी सहन करनी पड़ती थी। साधु स्वभाव। गुरु नानक देव जी के साधु स्वभाव को देखकर उनके पिता रुष्ट रहने लगे। बड़ी बहन नानकी गुरु नानक देव जी से बड़ा प्यार करती थी। उसे जब पिता के क्रोध का पता चला तब वह गुरु नानक देव जी को अपने साथ सुल्तानपुर ले गई। वहां गुरु नानक देव जी ने दौलत खां लोधी के मोदी खाने में नौकरी कर ली। सामान बेचने का काम उन्हें मिला। गुरु नानक देव जी बहुत से लोगों को बिना मूल्य सौदा दे दिया करते थे। एक दिन एक आदमी को आटा तोल कर देने लगे। बारह तक तो क्रम ठीक चलता रहा, पर तेरह पर आकर तेरह तेरह कहते हुए उसे सारा आटा दे दिया। लोधी तक शिकायत पहुंची, पर हिसाब किताब लगाने पर सब ठीक निकला। इस प्रकार गुरु नानक देव जी का अलौकिक व्यक्तित्व लोगों के सामने प्रकट होने लगा। विवाह और पुत्रोत्पत्ति। 19 वर्ष की अवस्था में उनका विवाह मूलचंद्र जी की सुपुत्री सुलखनी देवी से हुआ। इनके दो पुत्र श्रीचंद जी और लक्सी दास जी थे। आगे चलकर बाबा श्रीचंद जी उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक हुए। सबसे बड़े समाज सुधारक। सारा जीवन गुरु नानक देव जी जातीय भेदभाव, वैर भाव और राग द्वेष को मिटाने का भरसक प्रयत्न करते रहे। वे सबको परमात्मा की संतान मानते थे। दूसरों का दोष न देखकर वे अपना दोष देखने के लिए कहते थे। दूसरों की सेवा करना ही उनका आदर्श मंत्र था।
वे अपने समय के बड़े समाज सुधारक थे। छुआछूत, अंधविश्वास तथा पाखंडों का उन्होंने बड़े जोर से खंडन किया। परोपकार, मानव प्रेम और सहयोग यही उनके उपदेशों के महत्वपूर्ण अंग थे। एकेश्वरवाद के वे पूरे समर्थक थे। अनेक देशों में जाकर उन्होंने लोगों को मानव प्रेम का पाठ पढ़ाया। वे शांति के प्रचारक थे। गुरु नानक देव जी अपने सुख और शांति के उपदेशों को लोगों तक पहुंचाने के लिए देश विदेश गए। सबसे पहले अहमदाबाद जाकर भाई लालो बढ़ई के घर ठहरे और वहां से हरिद्वार, दिल्ली, गया, काशी और जगन्नाथपुरी तक गए। उपदेश। उनके उपदेशों में ऐसा चमत्कार था कि सभी वर्गों के लोग उनके शिष्य बन जाते थे। उनके शिष्यों की उन पर बड़ी श्रद्धा थी। उनके उपदेश की भाषा सीधी सादी और शैली सरल थी। यही कारण था कि अनेक उपदेशों को लोग सिर झुकाकर स्वीकार करते थे। गुरु नानक देव जी ने हिंदू, मुसलमान, बौद्ध, जैन, ईसाई आदि सभी धर्मों के तीर्थ स्थानों का भ्रमण किया था। वहां उन्होंने एक सतकरतार को भजने का उपदेश दिया और विभिन्न धर्मावलंबियों को प्रभावित किया। सभी धर्मों के लोग उनके शिष्य बन गए। देश विदेश भ्रमण। दक्षिण में सेतुबंध, रामेश्वरम तथा सिंह द्वीप उगदी स्थानों में जाकर अपना संदेश दिया। वहां से लौटकर गढ़वाल, हेमकुंड, टिहरी, सिरमौर, गोरखपुर, सिक्किम, भूटान और तिब्बत आदि की यात्रा की। उसके बाद बलूचिस्तान होते हुए मक्के तक पहुंचे। इस यात्रा के मध्य उन्होंने ईरान, कंधार, काबुल और बगदाद आदि में सतनाम का उपदेश दिया। उन्होंने बताया कि परमपिता परमात्मा की इच्छा से विश्व के समस्त कर्म चलते हैं, इसलिए छुआछूत और लड़ाई झगड़ा छोड़कर प्रभु का भजन करना चाहिए। दया, धर्म, नम्रता और सत्य से विभूषित व्यक्ति को ही जीवन में सच्चा सुख मिलता है। उपसंहार। 25 वर्ष तक घूमने के बाद गुरु नानक देव जी करतारपुर में आकर रहने लगे और वहां अपना उपदेश आरंभ किया। 7 सितंबर 1539 को वह ज्योति ज्योत समा गए। उनके अमर उपदेश आज भी हमें मार्ग दिखा रहे हैं।